कि लेट्स रिवाइज मिट्पोइंट होड़ा है कि दो चैप्टर उनके लाव पॉलिनोमियों की थ्री एक्साइज और को इंस्ट्रक्शन आना है सब्सक्राइब के है कि वल्यूम भी किरें वह वह सब्सक्राइब के लिए खिर को जाइन तरे क कुछ शेंट ने पर से फिर्वी तो है सब्सक्राइब करना है क्या चाहता है अभी निखना है बाद में टीक है सो मेरे मिट पॉइंट वरंगुल स्टेट इना ट्राइंगल अलाइं सेग्मेंट ज्वाइनिग नमिट पॉइंट सेब्सक्राइब मिट आट एंट ठाइंट अप क्या श्यसंट आट करना लेघ्ट पॉइंट निखन विह विछ विधन ऑ औ त gelmişी औग निएältि एब Chancellor इवर पर लिखोगे ट्राइनल A B C D is the midpoint of A B E is the midpoint of A C to prove D E is parallel to B C and D E is half of B C. For this we will do the construction produce D E to F or draw C F parallel to A B such meeting D E produced at F okay यहाँ पर हमने यह नहीं लिखा कि D E is equal to E A. हमने यह construction की है यह हमने C F, is our construction,our construction is C F is parallel to A. आभ इसके लिए निफा? Now we have to prove that D E is equal to B C and D E is half of B C. For this we need to prove this here. आपको फिग्र में बिख रहा है आपको फिगर में दिख रहा है प्रेस्टी। सबसे पहले मिद पाइं तोरम में अगर आप ऐसे पहले मिद पाइं तोरम को यह नहीं चलेगा इस पित बहु दो पिप्ट में धिए ए और फिक गोगे लिए ए लाइ इसने पारर अपते लिए ए अनल ऑग कोगें खुके अगर ए लाइ इसने पारर्ला है इस Seri यह एiencia काध्या चल के लिए अल्यू ुट of AC, try to understand the question don't sit like you are very smart but you are not understanding. You don't know why A is equal to CE? Are you him jawasd the question? Poohusko why A is equal to CE because E is the middle point of AC. So therefore, by angle and angle side the triangles are congruent. इसके बाद सब्सक्राइब कर दिया, इसके बाद सब्सक्राइब कर दिया, इसके लिख दिया, फिर आप लिखोगे, इसके बाद सब्सक्राइब कर दिया, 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 इसके सबसे पहले आपने इंतुनों ट्राइंग propose सिरंप करना है उसके बाद आपने सीरफ एक पैर को टाने एक प्रहू पहांता है उसको पार पार इसको प्रूप करना है सब्सक्राइब दिन को जब नहीं जरुए नहीं पर प्रिट नियुक कि जो चीज जग्हाने भाई है आप इस दिद्टिय दित्ट को अद्य ट्युद्यों होšाइशाइड लेखें, वह में कहने हो कि आपा सबुर्ट व्यायई this cf लेखेंगे। व्याय इटते हिए लेकें, because this cf is is equal to bd the ng. So cf is Paylar to bd if cf is equivalent to bd this makes it a parallel सिसे गिस पार状ुरामocy futuristic हम पार्राश tastes पार्यलों विस विस पार्यलों सिसे पार की जिए कि पार्यलों व्यमेदं ग्या this is this is ours also आय ग्याुमाइं व्या पार्यल के जिस एंदीज उट करत अग दीख दीटन हम मुदरीख là ग्याुर। D F is what? Twice of? D E. इसमें जा गया? Right? वो midpoint है? यहाँ? Midpoint means? D E is equal to E F. C P C P से की है, not D E. D E is equal to E F. इसलिए हम पार रिक सकते है. आपको यह चीज़ किसनी पड़ेजी C P C P. Why we have taken twice of D E? Because we have proved that D E is equal to E F. वरना हम D E F को twice of D E फोरी निक सकते हैं. अब यह जो हमारा C P C T था फो यहाँ पे भी उस हुआ. और यह मारा C P C T यहाँ पे भी उस हुआ. इसलिए triangles को गवर्नेंट कूप करना necessary है. Price of D E is equal to D C. So D E is what? Half of D C. This is very important. ठीक है? पहले क्या होता था? एक set में I told you, I think I have told you earlier also. एक set में midpoint, एक set में कुसका converse. अब converse का proof नहीं है, तो midpoint theorem के chances है कि 2 set में midpoint theorem आ जाए. इतनी बार बहुल के अभी भी बोला है, जब्टर एक्जाम के तब भी बार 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 बोलेंगे, फिर भी ऐसे महाम हस्तिया है, जो midpoint theorem जलब करके आपने. जो people practice the theorem रिया ग्रापोश्यस, then the solution is in front of you. पहले प्रेश्यस करते वक्त तुसको अपने पास करना है, तो इसके बार उसको बंद कर देना है, कोई और सब्सक्राप पढ़ना है, तो आपकर देखो, कि आपको रिप्वाइट को रहाती है, तालता आदा लिए ते वहांते रिगाइस किया, पतालता लिए सौल करते देखिए उसका नहीं है, ब्रेट दो बीच में फिर शुक्तो अच्छा सेफ्टन लिको, फिर देखो कि तुम तुम रिप्वाइट करता है, और कि नहीं हो कि नहीं है, वरना कुछ भी कर देने से नमपर नहीं मिलेंगे प्रॉपर से से सथी खोरोग्राम स drilledWA ? is novel से फीर से एंभी करते प्रोब कर्म इंदेखेट आपड्य को आपने लेगानि अपने लेरा है विए फैलल ने जान ऊपर ययोचो कुछा गीविंध्य सब्सक्राइए पिर इसके पार्लर और यह पूर्यम ए इसके पैललर होग के विए तो आदि इसके हाफ देए, ओके? मैं, तरह से कॉंप्रूएंसी को लगता है, इसलिए होते हैं, तक प्रैंगल की नेते हो, जैसे मानों दुम्हें दिया यहां पर A, B, E and C, F, E, जैंडू? तो आप देखो, A, D है, अगर आप लिखते हो, A, D is equal to C, F, तो ट्रैंगल में A, D मालों ऐसे है, A, D, और C, F, नीचे से है, तो यह जरूरी नहीं है, अगर A, D, उपर से नीचे जा रहा है, तो C, F भी उपर से नीचे जा है, आपने साम्के होने चाहिए, अगर आपके आपके opposite side, AD, C, F के साम्के होने चाहिए, लेकि निकों के आप इसको देखा को, कि यहां A, D है, तो यहां A, D है, तो यहां C, F, C, E, और निखो AD is equal to CF यह फिर गलत ही होगा, पच्छे को नमड़ी ने लेना है, तो कोड़ी का ने लेना है, तो कि कॉंगरेंसी क्या है, कौन से side is equal है, क्यों साब triangle लेरू है, तो यहां कुछु भी निख दो, आपके, तो यहां पीपल आप मेंसी एजी पर लू, 1.1, 2.2, 2.3 is only there in this time so that you can do good practice of these three पाइब पाई इदर बास्ट पर ए इदर इसी तरह से सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इंज्वाइए कर रही थी को के तो पॉलिनॉमियल क्या होता यह दिशन नहीं एन एक्स्रेशन यह सो एक्स्रेशन पर पॉलिनॉमियल स्क्वेर प्लस फोर इस पालिनॉमिल यह अगर आप देखो कि यहां तो एक्सकी पावर तुई है डिनॉमिनेटर में नहीं होना चाहिए वेरियेबल इसको अगर मैं लिखो तो ऐसे बन जाएगा जाएस कौ एस स्क्वेर और में बडिनॉम इस टार पूलय मैं ईडनॉमिल यह तो ंनल वी शदेखो और इसनौत फो not a polynomial the degree cannot be in root the degree cannot be means the power cannot be in decimals cannot be in root cannot be negative x square plus 4 raise to power minus 3 is it a polynomial yes the degree of the variable should be positive polynomial is an algebraic expression which is the combination of variables coefficients and constants with the mathematical operations that is plus minus multiplied by it but the degree of the variable should always be positive constant x square plus 1 by 64 it's okay we are not concerned with that we have to see that the degree of the variable should be positive whole number the degree of the variable kata polynomial arvind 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 1.414 1.414 1.414 1.414 1.4 14 थीक है जी कोफिए च्छी नही वात कोफिए च्छींट कोफिए च्छींट हां एक बात जैसे मालों आपके पास है 7x plus 4 y square all together you will not answer just raise your hand what is the coefficient of x here Rydhima what is the coefficient of y 4 y square sorry okay daljeet what is the coefficient of x yes this this only I want to want it to tell यहां पर x कोई टर्म नहीं है यहां पर हमारे पास क्या है x square जैसे x की टर्म इसमें x का कोफिशेंट क्या है 7 क्योंकि हमें हमें अकेला x दिख रहा है समजागी यहां पर अगर ऐसा एलजबरी का ऐसा पोलीनोमियल आजए ओपुछे वापी शनदव कोफिशेंट अपिशेंट अपकेंट अप्सिट जीलों को सकता है एक सब्सक्राइब को सकता है एक सब्सक्राइब नहीं होगा मालो अगर ऐसे हो 7XY plus 4Z what is the coefficient of X 7Y what is the coefficient of Y square here we cannot see Y square so the coefficient is the coefficient of Y in this case the coefficient United Nation of Y is it clear how we should come when you तरवाने लगी में ओना लगी अवर देखर अवर नगी तरवाने लगी में परक्ष्ट जबार मुच्छों किया पूच्छ रहे थे इस थे थे इस इस दिगरी कि इसकी डिकरी कि वाण बाण कैसे की जैसे हमारे पास होता ना 4x3 इधर देखो प्लस 8x2 plus 6x plus 7 constant लिख देते हैं कांसेंट को अकेला लिख देते हैं 7 उसके साथ बेरियेबल नहीं डालते उसके साथ बेरियेबल क्यों नहीं डालते हैं जैसे इसके साथ क्या होता है एकस रेस्ट पावर जिया जो कॉंस्ट होता है उसके साथ यह डिगरी नहीं लिखते ही कि वह उडिसके साथ जो भी वेरिये बला उसकी पावर क्या है 0 वेटा पिर देख लिया था था अपने किसी दमांगी फिर मैंने रोक दिया मैंने का शैटुने तो बेटा फिर देख ले तिर मैं आप जान भूत कैसे काम करते हो ना कि माम गुसा करें is it clear so the degree of the constant polynomial is 0 like we have 9 9 raise to power 1 is 9 but its degree is 0 and the constant polynomial is 0 the constant polynomial 0 is called 0 polynomial mcq मैं सकता है what is a 0 polynomial a number 0 is called a 0 polynomial and the degree of the constant polynomial is always a 0 root x plus 3 is it a polynomial why it is not a polynomial there is a sleeping root x plus 3 is not a polynomial by इसके साथ रूट लगा हुआ है इसके पॉलिनॉमियल नहीं है इसके पॉलिनॉमियल नहीं है इस पॉलिनॉमियल नहीं है इस पॉलिनॉमियल अ इसके उपॉलिनॉमियल नहीं है इसके बाद अगर आजाए फाइंड डिगरी उप दिगरी ओपॉलिनॉमियल वह भी पॉलिनॉमियल उसकी डिगरी इसके जोपावर शवावर से अगस्टेग, पॉर आसरे इस तॉपर4 प्स2 मेडी एंग एंग धिग्री okay so now 2 minus y square minus y cube plus 4y raised to power 8 what is the degree रेनुका वाट इस डिग्री किसकी होती है रेनुका हमेशा डिग्री किसकी हम देखते हैं वेरियेबल को इसके साथ क्या है एनी वटेवर वेरियेबल वी टेक्स पाइब जो उसको क्या बनाता है वान इसलिए अगर हमारे पास सिंपल कोई नंबर लिखा है कोई वेरियेबल उसके साथ नहीं जीरो है क्यों क्योंकि इसके साथ जो डिग्री वेरियेबल होता है उसकी पावर क्या होती है जीरो जिसकी वज़े से वह बनता है वान नंबर के साथ मुल्टिप्लाइब होके वह नंबर इसका मतलब अगर कोई कॉंस्टेंट नंबर है तो उसकी डिग्री जस्कीरत क्या है है हां अगर ऐसे हो तू की पावर नाइन वाट इस अडिग्री अरे वाट इस अडिग्री येस प्राशी वाट इस डिग्री वाई एट वाई नौट नाइन क्योंकि वह एक्स की पावर नहीं है यह टू रेस टू पावर नाइन तो कोई नंबर बन जाएगा डिग्री हमेशा वेरियेबल की ठीक है वेरियेबल की पावर जिरो पॉलिनॉमियल आपको बताया क्या होता है जिरो अनमबर जिरो इस पॉल्ड जिरो पॉलिनॉमियल वाट इस इत इस रिटन इन to ncrt only page number 31. What is a degree of.. who is talking continuously what is the problem?. What is the degree of the zero polynomial adversaire? कि जीरो पॉलिनॉमियल क्या होता है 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 जीरो पॉलिनॉमियल क्या होत 0 polynomial बेटा क्या उटा है ? 0 polynomial क्या उटा है ? वट इस शिचे प्लीज बेखा ? वट इस खीरो पॉलिनॉमियल ? a number 0 is called a zero polynomial. If it is written 0, then this is called, this is known as zero polynomial. अब इसके डिगरी क्या है ? हमने बोला 7 हो, 9 हो, इसकी डिगरी है? 0. एसके डिरी के हैं इसके डिरी नौट दिफाइंड इसलिए है क्योंकि कहले है आइनसर के अशकता है 투 पावर फिर अटे हूं कुले पर गौँन डिक गया लगा हूं पोलती मेटलिया नाइनक्टक्रण लिखने में जी तान्सरां दो सेंसला पोर लगाती हूं वान जीरो कुछ भी पावर लगाउं वो अल्टीमेटली क्या बनेगा त्यूंकि कॉफिशन जीरो है इसलिए आंसर क्या आता है जीरो इसलिए इसकी कोई भी पावर होगा आंसर बिल बी जीरो तो देर्फोर इट्स डिग्री इस नॉट इपावर इस इसके बाद तो कुछिन इजिया इए बाट इस जीरो डिव रूट निकालो वें वैल्यू घिवन उसको पुछ करना है तो पॉइंट वाइजी ठीक है तो इसलिए अगर पे विविल तो मौरो विल टॉट एक्ट्रा विशन क्योंकि सुनो क्योंकि जैसे आपके बुक में ब इतने इजी कोईशन पर में नहीं आएंगे कि आपकी काल टैस्ट है ठीक है आई नो तो मौरो टैस्ट इस क्रॉम पूल चैप्टर एट एक्जांपल अभी मत करो बिड़ पोईंट थोरं करो क्वेश्ट और बेटा प्लीज पढ़कर आना पिछला टैस्ट इतना गंदा तुम लोगों नहीं किया फाइदा नहीं तो नंबर तो लगाने ही पढ़ते है ना फिर बताओ अब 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 तुम गंदा पर फॉम करोंगे अच्छी बात नहीं है फिर फाइनली नो वालिडे फिर मैंने फिर कोई बस वसकी बैने मैं से बात कर लिए मैं कहते है बच्चा बस में आ रहा हो जैसे मर्दी उसके पैरेंट्स की हड़क है वो लेने आएंगे अगर बच्च इस अब विल गेव चार भी देशकते हैं थ्री दूंगी थ्री कोईशन में से अगर आप तू कोईशन पे सही करते हो तो आप एल तो नहीं होगे आप पर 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 अच्छी अच्छी पर पर